हेलो एवरीवन, क्या आप मॉर्निंग में अर्ली उठना चाहते हैं, जल्दी उठना चाहते हैं, बट आप उठ नहीं पाते हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, इसके पीछे क्या कारण है, वो सारा चीज़ें हम डिस्कस करेंगे और आपको एक प्रूवन मेथड देंगे जिससे आप क्या कर सकेंगे, सुबह जल्दी उठ सकेंगे। ये श्योर हो जाइए कि इस वीडियो को देखने के बाद आप डेफिनेटली मॉर्निंग में जब चाहें आप उठ सकते हैं, बट वीडियो कंप्लीट जरूर देखिएगा। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि दो टाइप का स्टूडेंट होता है। एक टाइप का जो स्टूडेंट होता है उसका क्या होता है कि उसका मॉर्निंग में नींद तो खुल जाता है बट वो नहीं उठते हैं, और एक टाइप का जो स्टूडेंट होता है उनका तो नींद ही नहीं खुलता है। अब दोनों का अलग-अलग प्रॉब्लम है, तो दोनों के लिए कुछ अलग-अलग सॉल्यूशंस होगा। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं उस स्टूडेंट के बारे में जिसका नींद जो है वो खुल जाता है बट वो नहीं उठते हैं। क्या-क्या कारण है और क्या-क्या वो मिस्टेक करते हैं वो पहले हम लोग डिस्कस करते हैं। देखो, और आप एक चीज समझ लो कि जो आपका बेड है वो एक स्लीपिंग मशीन है। आप वहां पे जाते हैं तो आपको नींद आता है, नहीं भी आता है, आप बेड में पड़े हैं पड़े हैं तो नींद आ ही जाएगा। इसलिए बेड एक स्लीपिंग मशीन है। अगर आपको नींद आता है तो आप क्या करते हैं, आप बेड में जाते हैं, सोते हैं, नींद आता है। अब खड़े खड़े आप कहीं पे खड़े हैं तो नींद तो नहीं आएगा ना। तो इसका मतलब है कि आप अगर स्लीपिंग मशीन में ही रहोगे तो आपको तो वहां पे नींद आएगा ना। तो सबसे फर्स्ट आपको ट्राई ये करना है कि जो स्लीपिंग मशीन है वहां से पहले उठो, क्योंकि आप उठना चाहते हैं और वही मशीन में है तो कैसे आप उठोगे। केवल उठ गए और वही वहीं पे बैठे हुए हैं तो स्लीपिंग मशीन है, वहां पे आपको फिर से नींद आ ही जाएगा। इसलिए सबसे पहले जैसे ही आप उठे आपको तुरंत ही उस बेड को पहले छोड़ना है, जितना जल्दी हो सके वहां से छोड़ो, इधर आ जाओ, फिर आप इधर उधर घूमोगे तो आपका नींद खुल ही जाएगा। अब क्या-क्या गलती करते हैं आप लोग जिसके कारण से नहीं उठ पाते हैं, पहले उसका बात करते हैं जिनका नींद तो खुल जाता है लेकिन वो नहीं उठते हैं। सबसे फर्स्ट मिस्टेक क्या करते हैं कि आप मोबाइल को बगल में रखते हैं। अब अलार्म जब बजता है और जब आपका नींद खुल जाता है तो आप अलार्म कट आउट करते हैं और फिर से वहीं रहते हैं, जिसके कारण से आप फिर से आपको नींद आ जाता है। सेकेंड मिस्टेक जो आप लोग करते हैं कि आप उठ तो गए, उसके बाद ये बोलते रहते हैं कि दो मिनट और, दो मिनट और, और दो मिनट। उसी दो मिनट के चक्कर में आपको फिर से नींद आ जाता है क्योंकि आप हैं तो स्लीपिंग मशीन में ही। थर्ड जो मिस्टेक करते हैं स्टूडेंट की, वो उठ तो जाते हैं, उठ के बैठ जाते हैं, बैठने के बाद भी फिर वही चीज़ वो करते रहते हैं कि दो मिनट, दो मिनट, और जैसे ही दो दो मिनट करते हैं उसको लगता है कि यार दो मिनट सो लेना चाहिए, और फिर आप सो जाते हैं, आपको फिर से नींद आ जाता है।
फोर्थ मिस्टेक जो करते हैं बहुत सारे स्टूडेंट की उठ तो जाते हैं, बैठ भी लेते हैं, कॉपी किताब भी ले आते हैं और पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। पाँच से दस पंद्रह मिनट पढ़ते हैं, फिर से उनको नींद आ जाता है, क्योंकि आप हैं तो स्लीपिंग मशीन में ही। फिफ्थ जो मिस्टेक करते हैं स्टूडेंट कि वो क्या करते हैं, उठे, उठने के बाद वो फ्रेश हो जाते हैं, फ्रेश होने के बाद फिर से बेड में ही आ जाते हैं और फिर वहां पढ़ना स्टार्ट करते हैं। ये भी नहीं सही है, फिर से आपको नींद आना ही आना है क्योंकि आप स्लीपिंग मशीन में हो। तो ये टोटल आप लोग मिस्टेक करते हैं। अब इसका सॉल्यूशंस क्या है, इतना परफेक्ट सॉल्यूशन है कि आप सुनोगे तो गारंटी उठोगे। बट इसके पहले हम उस स्टूडेंट का भी बात कर लेते हैं या उस पर्सन का जो जिसका नींद ही नहीं खुलता है। तो आपको क्या करना है, जिसका नींद नहीं खुलता है, दोनों का लास्ट में सॉल्यूशन एक ही है, इसलिए हम पहले इसका भी प्रॉब्लम बता लेते हैं। ये भी क्या करते हैं कि इनको तो फर्स्ट नंबर इनको अलार्म ही नहीं सुनाई देता है। सुबह सुबह ये अलार्म लगा के रखते हैं रात में, बट इनको अलार्म सुनाई ही नहीं देता है, जिसके कारण से ये नहीं उठ पाते हैं। सेकेंड मिस्टेक क्या करते हैं कि आप रात में सोते लेट से हैं, और अगर आप रात में लेट से सोओगे तो फिर आप उठोगे कैसे। अब बहुत सारे स्टूडेंट बोलेंगे या बहुत सारे पर्सन्स की नींद ही नहीं आता है, कैसे नींद नहीं आएगा? आपको एक दिन नींद नहीं आएगा, दूसरे दिन नहीं आएगा, तीसरे दिन हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा। तो आपको क्या करना है, जल्दी सो जाना है थोड़ा सा। थर्ड जो मिस्टेक करते हैं कि सोते समय मोबाइल चलाते हैं। अब मोबाइल चलाने से देखो होता क्या, एक तो आप जग रहे हैं, दूसरा चीज उसका स्क्रीन का लाइट आपके आंख में पड़ रहा है, जिसके रीजन से आप सुबह चाह कर भी सुबह नहीं उठ पाओगे। तो ये हो गया थर्ड मिस्टेक। अब आपको करना क्या है फोर्थ में, ये सुन लो पहले। पहले कि आप अलार्म लगाओ, अलार्म लगाने के बाद आप मोबाइल को थोड़ा सा दूर रखो और उसमें एकदम इरिटेटिंग म्यूजिक लगा के रखो, ताकि आपको जैसे ही वो म्यूजिक सुने आपको लगे कि सबसे पहले उठ के उसको बंद करना चाहिए। उसी चक्कर में आप बेड से नीचे आ जाओगे। अगर आप तब भी नहीं उठ पाते हैं तो आप अपने फैमिली मेम्बर को बोल दो कि सुबह मेरा इंपॉर्टेंट काम है, कुछ भी इंपॉर्टेंट है, और सारे फैमिली मेम्बर को बोल दो कि हमको सुबह पाँच बजे उठना है या छः बजे उठना है, आप लोग उठा देना। जो भी है, मम्मी पापा भैया दीदी दादा दादी जो है उनको बोल दो कि उठा दे सुबह पाँच बजे। लेकिन जब वो उठाएं तो आप जरूर उठ जाना, क्योंकि अगर आप नहीं उठोगे तो दो तीन चार दिन बाद वो उठाना आपको छोड़ देंगे। यहाँ तक हो गया। अब आते हैं फाइनल कंक्लूजन के बारे में। अब ये दोनों स्टूडेंट के लिए, क्योंकि आपका नींद अब खुल चुका है। जैसे ही आपका नींद खुले सबसे पहले स्लीपिंग मशीन को छोड़ना है, मीन्स आपको बेड को अपना छोड़ देना है। और जाने के बाद आप पहले फ्रेश हो लें। फ्रेश होने के बाद आप पाँच मिनट या दस मिनट या पंद्रह मिनट के लिए एक्सरसाइज ज़रूर करें, क्योंकि मिनिमम पाँच मिनट आप ज़रूर करें। और एक्सरसाइज करने के बाद उसके बाद आप क्या कर सकते हैं कि उसके बाद आप पढ़ने के लिए जाएं, स्टडी करने के लिए बैठें।
और उसमें सबसे बोरिंग सब्जेक्ट को ना लें, जो आपको अच्छा सब्जेक्ट लगता है उसको लेकर के पढ़ने बैठें। और एक चीज़ों का और ध्यान रखें कि जब भी आप पढ़ने बैठें तो बहुत कंफर्ट वाला चेयर लेकर के ना बैठें। ट्राई करें स्टूल में बैठने का। स्टूल में जब आप बैठोगे तो थोड़ा ज़्यादा एक्टिव रहोगे। अब जब कंफर्ट वाले में बैठते हो ना तो हो सकता है आपको फिर से नींद आ जाए, इसलिए ट्राई करें स्टूल में बैठने का। और एक गलती तो कभी ना करें कि बेड में जा कर के पढ़ें। जहां आपका स्टडी का टेबल है वहां पे जा कर के पढ़ें तो सबसे ज़्यादा अच्छा होगा। I hope ये सारा चीज़ें आपको समझ में आया होगा। बट अभी भी अगर आपका कोई डाउट है आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करेंगे। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।